एक दुकानदार अपने माल पर क्रय मूल्य से 20% अधिक मूल्य अंकित करता है, लेकिन अपने ग्राहकों से चालाकी करने के लिए वह अंकित मूल्य पर 10% की छूट प्रदान करता है और एक दोषपूर्ण वजन का भी उपयोग करता है जिसका वजन 1 किलोग्राम के लिए 800 ग्राम होता है। उसका कुल लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। मैं देखो सीपी, एसपी और एमपी। सीपी यानी कॉस्ट प्राइस, ये सेलिंग प्राइस और ये मार्केट प्राइस यानी अंकित मूल्य। तो हम इसका क्रय मूल्य मान लेते हैं भाई, क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस हमने इसका मान लिया कितना, 100। और जो इसके ऊपर मार्क यानी अंकित करेगा मूल्य वो कितना करेगा, 20% अधिक। तो इसका 20% निकालेंगे तो कितना आएगा, 20, 100 में 20 जोड़ेंगे तो 120, यानी इसका मूल्य लिखेगा 120। 100 की वस्तु पे 20% बढ़ाकर लिखेगा तो मूल्य हो जाएगा उसका 120। फिर क्या करेगा, इस पे 10% की छूट देगा। छूट किस पे मिलेगी, अंकित मूल्य पे। तो इस पे हम 10% कम कर देंगे। 120 का 10% निकालेंगे कितना आएगा, 12, यानी 12 रुपये कम कर देगा। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 120 में से 12 घटाएंगे तो 108 रुपये में उसको बेच देगा। लेकिन इतना ही नहीं, आगे क्या बोल रखा है कि एक दोषपूर्ण वजन का भी उपयोग करता है। क्या है दोषपूर्ण वजन, भाई कोई ग्राहक 1 किलोग्राम वस्तु लेगा तो उसको 800 ग्राम ही देगा वो, ठीक है। तो ये और उसको बेनिफिट होगा 200 ग्राम का यहाँ पे। तो देखो अब 100 रुपये में वस्तु खरीदी उसने, मान लो 1 किलोग्राम 100 में खरीदी, 108 में बेच रहा है, लेकिन 108 में 1 किलोग्राम नहीं भाई 800 ग्राम ही बेचता है, ठीक है। ये 800 ग्राम का मूल्य है, विक्रय मूल्य। 1 ग्राम का निकालेंगे तो 108 को 800 से भाग दे दो, 800 ग्राम ही देगा ना, 800 ग्राम का मूल्य ये है। हमें निकालना है 1000 ग्राम का, 1 किलोग्राम का, 1000 से गुणा कर दो, दो जीरो से दो जीरो हटा दो, 8 से कैंसिल करेंगे, 8 से कैंसिल नहीं होगा, नहीं तो ये कर लो 5 और 4, और 4 से कैंसिल ही हो जाएगा 27, 27 गुना 5 135, यानी 1 किलोग्राम वो इस हिसाब से कितने में बेचेगा, 135 में, क्यों 108 रुपये में तो 800 ग्राम ही बेचेगा, ठीक है। 1 किलोग्राम बेचेगा 135 में, और खरीदा कितने में था, 100 में। कितना लाभ हुआ, 35 रुपये का, किस पे, 100 पे, तो इसी को प्रतिशत लगा दो, तो कुल लाभ कितना प्राप्त किया उसने, 35%।